दोस्तों, अब आप मेरे लाइव क्लासेस अनअकैडमी पे सिर्फ एक रुपये में वॉच कर सकते हैं। बस आपको करना ही है कि आपको अनअकैडमी जो प्लस कोर्स है वहाँ पर आपको जो है क्लिक करना है और उसके बाद में U P P S C, U P triple S C का जो ऑप्शन होगा उसको सिलेक्ट करना है। देन इस कोड का आपको यूज़ करना है जो कि है शिवम वन, और आप सिर्फ एक रुपये में एक महीने के लिए सभी अनअकैडमी पे जो कोर्सेज हैं उनको वॉच कर सकते हैं। मेरा साथ में जितने भी एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं वहाँ पर उनके सभी कोर्सेज को आप लाइव वॉच कर सकते हैं सिर्फ एक रुपये में। दोस्तों, साथ ही आप U P P C S mains 2018 के लिए जो हमारा आंसर राइटिंग का ग्रुप चल रहा है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें हम लोग जीएस के जो चार पेपर हैं उसमें सभी में से एक एक क्वेश्चन पर डे, यानी कि चार क्वेश्चन पर डे आपकी प्रैक्टिस जो है वो कराई जाती है। और दूसरा जो ग्रुप है वो डिफेंस स्टडी का है, इसमें दो क्वेश्चन पर डे दिए जाते हैं और डिफेंस स्टडी का पूरा जो नया सिलेबस है उसके हिसाब से भी, पुराने हिसाब से भी दोनों से जो है क्वेश्चन बनेंगे और ये पूरा सिलेबस हम लोग ख़त्म करेंगे तीस अगस्त तक। जीएस का जो कोर्स है हमारा ये चलता रहेगा जब तक UPPCS mains नहीं हो जाता तब तक। 24 घंटे के अंदर जो है आपकी जो भी आप आंसर लिख के देंगे उसका रिव्यू कर दिया जाएगा और आपको मॉडल आंसर भी रात तक दे दिया जाएगा। तो जीएस के लिए और साथ में ऑप्शनल डिफेंस स्टडी के लिए दोनों के लिए आप जो है ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। मंडे से संडे यानी कि किसी भी दिन ऑफ नहीं है, सातों दिन आप जो है आंसर राइटिंग यहाँ पर कर सकते हैं। क्वेश्चन प्लस मॉडल आंसर और कॉपी का रिव्यू भी होगा। इस नंबर पे जाके आप WhatsApp कर से या कॉल करके जो है डिटेल्स ले सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग निर्यात की जो स्थिति है भारत की उसको देखेंगे और ये समझेंगे कि हमारा जो निर्यात है वो घट क्यों रहा है और हमारी जो विदेश व्यापार नीति 2015 है वो क्या है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है। वर्तमान स्थिति में देखें तो 2018-19 का जो निर्यात है हमारा वो 331 बिलियन डॉलर मध्यम गति से जो है वो बढ़ा। व्यापार जो घाटा है हमारा वो है 176 बिलियन डॉलर का। 2018-19 का जो आयात है हमारा वो है 507 बिलियन डॉलर और तीव्र गति से ये बढ़ रहा है। यानी कि हमारे आयात तो बढ़ रहे हैं लेकिन हमारे निर्यात जो है वो बहुत मध्यम गति से बढ़ रहा है। तो यानी कि जो चीज़ हमें हमारे लिए फ़ायदेमंद हो और जिससे हमारा जो व्यापार घाटा है वो कम हो, उसके लिए ज़रूरी क्या है कि हमारे एक्सपोर्ट बढ़ जाए और हमारे इंपोर्ट घट जाए। तो इंपोर्ट हमारे तेज़ी से भी बढ़ रहे हैं और 507 बिलियन डॉलर के हैं, जबकि हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं वो सिर्फ 331 बिलियन डॉलर के हैं और ये सिर्फ मध्यम गति से बढ़ रहे हैं। निर्यात क्यों घट रहा है? 2008 की मंदी का प्रभाव अभी भी वैश्विक स्तर पर जो है वो बना हुआ है। विकासशील देशों में निर्यात की मांग नहीं है।
वस्तु की गुणवत्ता में कमी के कारण निर्यात को प्रभावित किया। अब यहाँ इंपॉर्टेंट है कि आपके जो भी आपका जो प्रोडक्ट है, आपकी जो वस्तु है, वो इंटरनेशनल जो स्टैंडर्ड है उस उन मानकों के से मैच नहीं करते, अनुरूप नहीं है, तो ज़ाहिर सी बात है आपका निर्यात प्रभावित होगा। रुपए के मज़बूत होने से निर्यात घटा व आयात हमारा जो है वो बढ़ गया है। चीनी अर्थव्यवस्था में मंदी, तो चीन से आयात बढ़ा और निर्यात हमारा घट गया। अगला जो इम्पोर्टेंट है वो है हमारी विदेश व्यापार जो नीति है 2015 की, उसको देख लेते हैं। इसमें दो योजना शुरू हुई, भारत से माल का निर्यात योजना और भारत से सेवाओं का निर्यात योजना। पारंपरिक उत्पाद को ब्रांडिंग अभियान से निर्यात को बढ़ावा देने की योजना, यानी कि जो भी हमारे उत्पाद हैं उनको एज ए ब्रांड जो है हम लोग एक्सपोर्ट करें। आप जान सकते हैं कि देखिए हर चीज़ के लिए सिंबल बहुत ज़रूरी है, एक नाम अलग होना बहुत ज़रूरी है, जिससे लोग फिर अगली बार में जब किसी चीज़ को ले तो उनसे पूछे भाई ये किस ब्रांड का है, ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है। तो जो उत्पादित ब्रांड हैं हमारे, वो उनमें ब्रांडिंग होनी चाहिए, ठीक है, तो उसका एक्सपोर्ट करें तो उसका जो नाम का प्रचार हो वो बन सके। अगला है विनिर्माण निर्यात में सरकार इंजीनियरिंग उत्पादों, इलेक्ट्रॉनिक सामान और टेक्सटाइल जैसे प्रमुख क्षेत्रों के निर्यात को बढ़ावा। सेवा में पर्यटन, शिक्षा आदि क्षेत्रों में जो है वो प्रोत्साहन लाएँगे। तो हमारी जो विदेश व्यापार नीति 2015 थी, इसमें जो माल के निर्यात की योजना और सेवाओं के निर्यात की योजना, इसमें दो योजना की शुरुआत हुई। ब्रांडिंग के ऊपर ध्यान दिया गया और बाद में ये सभी चीज़ें जो कि विनिर्माण हो, इंजीनियरिंग उत्पाद हो, इलेक्ट्रॉनिक सामान हो, टेक्सटाइल हो, जैसे प्रमुख क्षेत्रों के निर्यात को बढ़ावा और भी बढ़ावा जो है देने की बात की, उनको और भी तेज़ करने की प्रयास के साथ में सेवा, पर्यटन, शिक्षा आदि क्षेत्रों में भी प्रोत्साहन लाएँगे, ऐसा ही रखा गया। तो आपसे पूछा जाए कि क्या क्या टारगेट्स रखे गए हैं, क्या चेंजेस किए गए हैं विदेश व्यापार नीति में, तो ये आप लिख सकते हैं। और हमारा व्यापार क्यों घट रहा है इसके ऊपर जो आप लिख सकते हैं। Thank you.